हेलो एवरीवन, आज मैं बताऊंगी priya singh bodybuilder के बारे में। हाल ही में थाईलैंड के पटाया में आयोजित हुई उनचालीसवें इंटरनेशनल महिला बॉडी बिल्डिंग प्रतियोगिता में राजस्थान की priya singh ने गोल्ड मेडल जीता है। वो राजस्थान की पहली महिला बॉडी बिल्डर है, लेकिन प्रिया के लिए यहां तक पहुंचना आसान नहीं था। वो काफ़ी संघर्ष के बाद चैंपियन बनी। दस साल की उम्र में ही हो गई शादी। priya singh राजस्थान के बीकानेर की रहने वाली है। वो एक दलित परिवार से है। दस साल की उम्र में उनकी शादी करा दी गई, लेकिन प्रिया जब और समझदार हुई तो उन्होंने परिवार और समाज के सामने अपना पक्ष मजबूती से रखा। शुरुआत में परिवार का सपोर्ट भी ज़्यादा नहीं मिला, लेकिन धीरे-धीरे उनका साथ मिलने लगा। priya singh दो बच्चों की मां है, जबकि परिवार आर्थिक तंगी के दौर से गुजर रहा था। तब priya singh ने जिम में नौकरी करने का फैसला किया। उनकी पर्सनालिटी देखकर उन्हें फौरन नौकरी मिल गई, लेकिन घर और जिम दोनों में बैलेंस बनाना उनके लिए आसान नहीं था। हालांकि उनके पति ने उनका खूब साथ दिया। स्टेट लेवल पर जीता तीन बार गोल्ड। जिम में नौकरी के दौरान उन्होंने भी जिम में ट्रेनिंग ली। वो अपनी मेहनत से एक सफल जिम ट्रेनर बन गई। priya singh मीडिया इंटरव्यू के दौरान बताया कि जिम में ट्रेनिंग के दौरान उन्हें पता लगा कि बॉडी बिल्डिंग का कंपटीशन भी होता है, लेकिन राजस्थान से कोई महिला बॉडी बिल्डर नहीं है। तभी उन्होंने इसमें अपना करियर बनाने का सपना देख लिया। उनकी मेहनत रंग लाने लगी। प्रिया बॉडी बिल्डिंग कंपटीशन में हिस्सा लेने लगी। उन्होंने स्टेट लेवल पर तीन बार गोल्ड जीत चुकी है। priya singh ने राजस्थान बॉडी बिल्डिंग प्रतियोगिता में 2018, 2019 व 2020 में गोल्ड मेडल जीता है। इंटरनेशनल महिला बॉडी बिल्डिंग में जीता गोल्ड। हाल ही में थाईलैंड के पटाया से वो वापस लौटी है, जहां 17-18 दिसंबर को उनचालीसवां इंटरनेशनल महिला बॉडी बिल्डिंग प्रतियोगिता हुई, जिसमें राजस्थान की पहली बॉडी बिल्डर priya singh ने गोल्ड मेडल जीतकर देश का नाम रोशन किया है। पत्रिका के मुताबिक priya singh के दिल में एक मलाल है। जब वो राजस्थान के जयपुर एयरपोर्ट पहुंची तो सिर्फ परिवार के चुनिंदा लोग ही उनके स्वागत के लिए मौजूद थे। वे घर अकेली पहुंची, जबकि उन्होंने सोचे थे कि जब वह जयपुर लौटेगी तो लोगों का स्नेह उन्हें मिलेगा, उनका शानदार स्वागत होगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। रास्ते में भी कोई नहीं मिला। और आप लोग को वीडियो अच्छी लगी तो please like and subscribe my YouTube channel and share ज़रूर करें।